तो कोनिचिवा मेनासान मेनासान कोनिचिवा।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं।
तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि L lawliet versus shikamaru Nara, इन दोनों में से ज़्यादा स्मार्ट कौन है, क्योंकि हमने अभी तक जितने भी वर्सेस बैटल करवाए हैं उसमें हम ज़्यादा ताकतवर देखते हैं, लेकिन आज का ये वीडियो कुछ अलग होने वाला है, क्योंकि आज हम देखने वाले हैं कि इन दोनों में से ज़्यादा स्मार्ट कौन है।
こんにちは。
तो अगर आपको भी जानना है कि इन दोनों में से ज़्यादा स्मार्ट कौन है, यानी कि ज़्यादा इंटेलिजेंट कौन है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यार आज का जो शोडाउन होने वाला है ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है, क्योंकि दोनों ही कैरेक्टर ने अपनी स्मार्टनेस को एकदम प्रूव करा है, दोनों ही कैरेक्टर ने अपने आईक्यू को भी एकदम प्रूव करा है, और दोनों ही कैरेक्टर ने वक्त पड़ने पर एकदम बढ़िया से बढ़िया प्लान बनाए हैं। तो देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है कि दोनों में से कौन जीतेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे shikamaru की। एनीमे में हमें अजुमा सेंसेई ने बताया था कि shikamaru का आईक्यू लेवल कितना है। उन्होंने बताया था कि shikamaru का आईक्यू लेवल 200 से भी ज़्यादा है। और वहीं पे बात करें एल की तो उसका है 210, लेकिन मुझे लगता है कि shikamaru का आईक्यू लेवल 210 से तो काफ़ी ज़्यादा होगा, क्योंकि उस टाइम में इतना मतलब अंदाज़ा लगाया था उन्होंने, इतना उनको पता नहीं था, कंफर्म नहीं था। लेकिन जिस हिसाब से shikamaru ने प्लान बनाए हैं उस हिसाब से तो shikamaru का आईक्यू 250 से 260 तक होगा। एल को खुद के प्लान पे हमेशा भरोसा होता था, और जब भी वो किसी पे शक करता था तो वो बोलता था कि मुझे इस पे पाँच परसेंट शक है, तो उसका मतलब उसको उस पर हंड्रेड परसेंट शक होता था। और वो किसी पे पाँच परसेंट शक करता तो उसे खुद के ऊपर कंफर्मेशन होता कि हाँ जिस पे मैं शक कर रहा हूँ वो एकदम कल्प्रिट है। लेकिन अगर हम वहीं बात करें हमारे shikamaru की, तो shikamaru अगर खुद भी कोई डिसीजन लेता है तो उस पर वो हज़ार बार सोचता है, और हज़ार बार सोचने के बाद भी वो वो डिसीजन नहीं ले पाता है, उसको खुद पे भरोसा नहीं होता है। लेकिन एल को खुद पर पूरा भरोसा था कि जो भी वो कर रहा है वो एकदम सही कर रहा है। उसे पता था कि लाइट ही कीड़ा है, इसने बोला था कि मुझे इस पर पाँच परसेंट शक है, उसे वहाँ पर हंड्रेड परसेंट शक था, लेकिन फिर भी वो बताता नहीं है क्योंकि उस पर कोई यकीन ही नहीं करता। और एंड में लाइट ही कीड़ा निकलता है। shikamaru किसी भी इंसान के बोलने के तरीके से उसको देख के बता देता है कि वो इंसान कैसा है। तो यार अब मैंने आपको इन दोनों की पावर्स के बारे में बता दिया है, पावर्स तो नहीं, इन दोनों के इंटेलिजेंस के बारे में बता दिया है। यार अब ये चूज़ करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है कि या shikamaru जीतेगा या फिर L lawliet. दोनों ही कैरेक्टर इनकी सीरीज़ की काफ़ी ज़्यादा ओपी कैरेक्टर है। अगर हम इन दोनों को बैटल में करें, यानी कि इन दोनों को आपस में लड़वाए, तो उसमें ऑफ कोर्स हमारा shikamaru जीतेगा। लेकिन अगर हम एल को भी shikamaru जैसी पावर्स दे दे, यानी कि एक निंजा बना दे, तो ऐसी कंडीशन में भी shikamaru जीतेगा, क्योंकि shikamaru का एक बैटल वाला दिमाग है और वो बैटल वाले दिमाग के हिसाब से अच्छे अच्छे प्लान बनाता है। वहीं हम बात करें हमारे L lawliet की, तो यार उसका बैटल वाला दिमाग नहीं है, उसका एक डिटेक्टिव वाला दिमाग है। वो एक मॉडर्न सिटी में पैदा हुआ है, वहीं पे पला बड़ा है, इसलिए उसका एक डिटेक्टिव वाला दिमाग है। लेकिन फिर भी मुझे कहीं ना कहीं तो लग रहा है कि एल shikamaru से हार जाएगा। तो यार ये था मेरा ओपिनियन। अब आप मुझे अपना ओपिनियन कमेंट करके ज़रूर बताना, और कोई भी जीते इससे ऑफेंड बिल्कुल भी मत होना। तो ओके गाइज, ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और सायोनारा।